चोटी चोटी बातों से जीवन बहुत महान बन जाता है चोटी चोटी अच्छी बातों से और चोटी चोटी बुरी बातों से जीवन बहुत बुरा बन जाता है मैं ने छोटी-छोटी बाते की जिंदीगी में कोई बहुत बड़ा धरती को प्रड़ा करने वाला काम नहीं किया, मैं छोटी-छोटी बाते क्या की, बच्पन में स्वाथ्याई करना सुव कर दिया। मैं जब 10-12 साल का था, 12 साल की उम्र तक करीब करीब महर्शी दयानंद का साहित थे और अनेक महापरशों की जीवनियां और योग की छोटी-छोटी पुसकें, अब योग दर्शन सांखें, न्याय वेदान थे ये तो हमारे पास थे, इनी तो पढ़ते कहां से, छोटी-छोट किताबें, जिनमें योग की बारे में लिखाता है, उनको देख देख करके, जादात्र में तो वो रेखा चित्र होते थे उसमें फोटोग्राफिवाला थोड़ा प्रचलन कम था, तो देख देखर क करने की आदत, सुबह जल्दी उठने की आदत, मिहनत करने की आदत, ना राज नहोने की आदत एक दिन हमने स्कूल में सुना रूठना नीची पहल में बहुत रूठ जाय करता था लेकिन उसके बाद हमने रूठना छोड़ा ही दिया और अब तो मैं देखता हूँ अब तो मुझसे कोई ना को रोज रूठा रहता है मेरा काम रूठों को मनाने का हो इसलिए आदमें को बहुत धीरज रखना पड़ता है धर्म का पहला लक्षनी धीरज धीरज है कितनी बड़ा कोई प्रड़यकारी काम हो जाए धीरज मत खो करता पेसे विमुक नहीं हो ना धीरज बहुत बड़ी चीज़ है धैरी पेसेंस जीवन के हर क्षेतर में जरूरी फिर छूटी छूटी बात है जो एक बार मन में ठान लिया उसको पूरा करके ही रुकना बीच में आधा नहीं छोड़ना जिसका एक बार हात पकड़के रखा जिंदगी मुझका साथ नहीं छोड़ना छूट छूटी बात है इनसी जीवन चलता है खाने पर कंट्रोल करना विचारों पर नियंदेर दहना अ आप्नी वालिव्यार पर नियंके रखना अ अ अपनी बाड़ों की इज़त करना अ करतेजयता का भाव रखना और कभी भी कभी वी कउये कीतने ही अपनी बुरा ही करे, कोई कितना ही अपने से द्वेश करे, आप किसी का बुरा मत करना, ये छोट छोटी बाते आप सब ने सुनी विए, सुनते तो हैं, लेकिन वैसा आप पूरा करते नहीं, इसलिए मैंने एक बात कही थी, कि सब हमारे बड़े गुरु इस बात पर ध्यान II आंगे जो चीज हमें समझ में आगई है जानी वी बात का सुनी वी बात का समझी वी बात का आधर करो कि अब जोटी सी बात लेकिन जिवन की सबसे बढ़ी बात बुरी चीजु का एक बार भी आदर नहीं करना ची बुरा विचार बुरी वानी बुरा व्यभार जो भी हो बुरी बात का एक बार भी आदर नहीं करना अशुब का एक बार भी आदर नहीं करना दुरितु का दुर्गुनों का दोशों का दुर्बलता का कमजूरियों का एक बार भी आधर नहीं करना और अच्छी बात का एक बार भी अनाधर नहीं करना यह बहुत बढ़ी बात है इसमें जीवन की सारी बाते आगए